रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाए पर बचन न जाई। अपना वादा निभाएँ आदरणीय मुख्यमंत्री जी। ये खूबसूरत ट्वीट की है मोहम्मद आदिल ने। और आज आप सभी ने इतने जबरदस्त तरीके से ट्वीट करके एक बार फिर से अनुदेशकों की ताकत को सबको दिखा दिया। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल amazingeducationnews में। दोस्तों, आज 30 मई 2021 और आज सुबह से ही अनुदेशकों ने जो जबरदस्त जोश दिखाया है उसकी वजह से अनुदेशकों का ये मुद्दा ट्रेंडिंग में आ गया। जी हां दोस्तों, आज आप लोगों ने अभी तक करीबन चौवन हजार ट्वीट की हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, आज का जो हैशटैग था वो यूपी_अनुदेशक_हो_स्थाई, ये हैशटैग था और इस पे सुबह 11 बजे से ही अनुदेशकों के द्वारा जबरदस्त जोश के साथ एक बार फिर से शुरुआत की गई ट्वीट करने की और ये ट्वीट की संख्या लगातार बढ़ती गई क्योंकि हमारे जितने भी साथी हैं अब वो रुकने नहीं वाले हैं जब तक उनको उनका हक मिल नहीं जाता है। और यही जोश पूरा दिखाई दिया और आपकी स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा कि 49 नंबर पे यू-, यूपी_अनुदेशक_हो_स्थाई ये ट्रेंड कर रहा है। अभी तक 53.9 के ट्वीट इस पे ऑलरेडी की जा चुके हैं। हमारे बहुत सारे साथी ऐसे थे वो लगातार रीट्वीट करते रहे जब तक उनके अकाउंट से ट्वीट होना बंद नहीं हो गया, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और एंड तक ये जोश बनाए रखे। ऐसे ही इसी तरीके से अगर हमारे जितने भी साथी हैं वो सब ट्वीट करने लगे तो आप सोच सकते हैं कि क्या जबरदस्त सीन निकल के आएगा। ये 53.9 के जो है ये लाख में पहुँच जाएगी और अनुदेशकों का जो मुद्दा है नंबर 1 पे ट्रेंड भी करने लगेगा। ठीक है, अब मैं आपको यहाँ पे एक और अच्छी खबर बताता हूं, एक बड़ी खबर ये बताता हूं कि आज जो है 30/5/2021 को शाम 6 बजे उत्तर प्रदेश सरकार के प्रतिनिधि श्री अवनीश कुमार सिंह से होने वाली चर्चा में कुछ मुख्य बिंदु हैं और उसका हम डिटेल अभी आपको बताते हैं कि साथियों आप सभी के द्वारा इन दो मुख्य बिंदुओं पर महासंघ का ध्यान केंद्रित किया गया है। महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष श्री सतीश कुमार पांडे ने स्वयं संज्ञान लेते हुए इन विषयों को प्रमुखता से आज होने वाली चर्चा में प्रस्तुत किया है। आप सभी से अनुरोध है कि अपनी आवाज से हमारी आवाज को ताकत दें, हौसला दें। अब देखिए, कार्यक्रम से जुड़े अन्य लोग भी को भी जोड़ें। अब देखिए मुख्य बिंदु क्या है। बिंदु नंबर 1 जो है, अनुदेशक शिक्षक भर्ती की समस्याओं व मानदेय को लेकर चर्चा होगी। शशांक मिश्रा जी अध्यक्ष, ये इस पे रहेंगे। न-, बिंदु नंबर 2, पुलिस भर्ती 2018 पर सरकार के स्पष्ट रुख पर चर्चा। और ये पूरी जो डिटेल जारी करी गई थी, इसकी जो सूचना मेरे पास आई थी, शश-, अब ये देखिए, ये पूरी जो चर्चा होगी ये काफी अच्छी बात है अनुदेशकों के लिए, क्योंकि जिस तरीके से अनुदेशकों के द्वारा इतनी जबरदस्त तरीके से, अ, सोशल मीडिया पर अपनी आवाज उठाई जा रही है और उन्हीं सबका ये परिणाम है कि इस तरीके के कार्यक्रम भी जो है उसमें भी अनुदेशकों के बारे में चर्चा बढ़ने लगी है। और यही आपके लिए, आप जो मेहनत कर रहे हैं उसका धीरे-धीरे परिणाम आपके सामने आ रहा है और बहुत जल्द जब नंबर एक पे हम लोग ट्रेंड करने लगेंगे और हम लोग इस चीज को लगातार रोज कर रहे हैं तो ये निश्चित तौर पर आप मान के चलिए कि बहुत जल्द ये नंबर आने वाला है कि जिस तरीके से अभी आप पचास से साठ हजार ट्वीट कर रहे हैं, आने वाले टाइम में लाखों की संख्या में ट्वीट करेंगे, तब अनुदेशकों का मुद्दा जो है वो नंबर एक पर ट्रेंड रहेगा और बहुत जल्द सरकार को अनुदेशकों की मांगों को पूरा करना पड़ेगा। ठीक है, अब यहाँ पर मैं आपको एक तस्वीर दिखाता हूँ। ये तस्वीर मुझे बहुत अच्छी लगी, ये इमेज मुझे बहुत अच्छी लगी। देखिए, एक शांत सा आदमी बैठा हुआ है और ये बिल्कुल अनुदेशकों को, अनुदेशकों के दर्द को बयान करती है। आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया सात हजार में क्या होए भैया। बिल्कुल सही बात है, आमदनी अठन्नी है और खर्चा जो है वो रुपया है और अनुदेशकों को मात्र सात हजार रुपए मिलते हैं और ये तस्वीर पूरी तरीके से अनुदेशकों के दर्द को भी बयान करती है। अब मैं यहाँ पे आपको एक और पोस्ट दिखाता हूँ। ये पोस्ट एक्चुअली सुबह की थी और बट ये मुझे अच्छी लगी क्योंकि आप लोगों को इस चीज को जानना चाहिए। ट्विटर साथियों, आज आपने अपने मुद्दे को बिना किसी अनुदेशक नेता के सहारे ट्रेंड करा दिया। अब प्रतिदिन आपको 11 से 12 तक एक घंटा इसे देना है। चुनाव आ रहा है, सरकार को सुनना पड़ेगा, संगठन भी आपके साथ आ रहे हैं। आज की ट्वीट को देखते हुए यह ऊर्जा लगातार भरी रहनी चाहिए जब तक सफलता नहीं मिलती है। कभी ट्रेंड होगा कभी नहीं होगा, पर हमें पीछे नहीं जाना है। लगातार ट्वीट करते रहिए। हैशटैग आपको प्रतिदिन सुबह 11 बजे से पहले बता दिया जाएगा। हमें अब ट्विटर पर घर बैठे बैठे आवाज उठानी होगी। कुछ गिने चुने मित्रों के आवाहन पर आप सब इतनी तेजी के साथ आ गए कि मजबूरन सो रहे अनुदेशक नेता भी चक्कर खा गए। अब वह भी आज से आपके पीछे ट्वीट करने लगेंगे। ठीक है, इसी ऊर्जा को लगाए रखिए। बिल्कुल सही बात कही है। इस बार जो ये जो ट्विटर की मुहिम चलाई गई है, इसमें किसी भी अनुदेशक नेता का कोई भी रोल नहीं है। ये एक आम अनुदेशक के द्वारा की जाने वाली मेहनत है और इसी आम अनुदेशक की मेहनत को आपको बनाए रखना है और जिस तरीके से आप लोग लगातार ट्वीट कर रहे हैं इस चीज को भी जारी रखना है। और आप सच मानिए कि इस, इस बार जो है जिस तरीके से एक आम अनुदेशक जो है वो अपनी बात को सबके सामने रख रहा है, तो बहुत जल्द इसका नतीजा भी निकलेगा, क्योंकि आप लोग किसी भी नेता नगरी के चक्कर में नहीं पड़ने वाले हैं। ठीक है, अब हम कुछ अच्छी अच्छी ट्वीट्स के बारे में बात कर लेते हैं जो हमारे भाई बहनों ने करी है। तो हम सबसे पहले मैंने जो ट्वीट ली है वो हामिदा कुसीम सिद्दीकी की है और इन्होंने लिखा है, माननीय शिक्षा मंत्री जी, हम अनुदेशक भी आपकी प्रजा हैं, आखिर क्यों हमें सात हजार के मानदेय पर मरने के लिए छोड़ दिया गया है? हमारे परिवार के लिए भी कोई आर्थिक सहायता क्यों नहीं है? इसी तरीके की अच्छी खूबसूरत ट्वीट की है आपने और बिल्कुल सही बात की है। सात हजार रुपए अब सरकार को जो है अनुदेशकों के सात हजार रुपए नहीं और सत्रह हजार रुपए नहीं, बल्कि अब सीधे स्थायीकरण ही अनुदेशकों का करना चाहिए, यानी अनुदेशकों को एक परमानेंट नौकरी देनी चाहिए। इसके बाद जो हमारी दूसरी ट्वीट है वो श्रवण की है और इन्होंने लिखा है, माननीय योगी आदित्यनाथ जी, आपके, आपने भी अनुदेशकों को नियमित करने का वादा किया था, आपके ही अधिकारियों ने आपको गुमराह किया है, मानदेय भी नहीं बढ़ाया गया है और नियमित किया जाए। चुनाव आ रहे हैं 2022 के, तो उसमें हमको नियमित किया जाए। ये बात जो है श्रवण जी ने कही है और बिल्कुल सही बात है कि अनुदेशकों को नियमित करने का अधिकार दिलाओ रैली जो थी वो उसका वादा किया गया था, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। अब उसमें क्या कंडीशंस थी, क्या चीजें नहीं थी सरकार के द्वारा, लेकिन अब फिलहाल जो भी है आम अनुदेशक आपसे रिक्वेस्ट करता है कि जल्द से जल्द अनुदेशकों को आप स्थायी करें। इसके बाद जो हमारी अगली ट्वीट है वो श्रवण कुमार की है और इन्होंने लिखा है, आपकी सरकार सबके हक की बात कर रही है, गरीब तबके से लेकर हर वर्ग में आ, सम्मान की बात करती रही है, लेकिन यूपी के अनुदेशकों को आपकी सरकार ने अपने पूरे कार्यकाल में एक रुपए भी वृद्धि नहीं की। अब सत्रह हजार रुपए मानदेय देते हुए नियमित करने की कृपा करें। तो बिल्कुल सही बात है, अनुदेशकों को अभी तक एक रुपए भी मानदेय वृद्धि नहीं हुई है। वैसे अगर हम सही मायने में कहें तो साल 2013 से ही अनुदेशकों का एक भी रुपया नहीं बढ़ा है और अब वक्त यही है कि आप हमें भले ही सत्रह हजार ना दें, लेकिन आप अनुदेशकों को नियमित कर दें, क्योंकि मात्र सत्रह हजार रुपए मिलने से अनुदेशकों की समस्याओं का हल नहीं होने वाला है। आप विश्वास मानिए कि जब सत्रह हजार रुपए मिलने लगेंगे तो उसके बाद आपको ये चीज समझ में आ जाएगी कि जब तक स्थायीकरण नहीं होगा तब तक अनुदेशकों का कुछ नहीं होने वाला है। इसीलिए सिर्फ एक ही मांग रखनी है कि यूपी के अनुदेशकों को स्थायी करें। इसके बाद हमारी जो ट्वीट है वो डीके यादव की है। माननीय माननीय राजनाथ सिंह जी, आपने 2016 में हम अनुदेशकों को नियमित करने के लिए रैली की थी। अब सरकार भी बन गई, डबल इंजन भी सरकार है, 2022 में चुनाव भी आ गया है, आप कब नियमित करेंगे? तो एक तरीके से सीधा सवाल है डीके यादव जी के द्वारा कि आपने जो 2016 में अनुदेशकों को और सभी को, सभी संविदा कर्मचारियों को अधिकार दिलाओ रैली करी थी, अब उसका वक्त आ गया है कि आप अनुदेशकों से किया हुआ वादा जो है उसको पूरा निभाएं। अब देखिए, मैं आपको यहाँ पे एक और ट्वीट दिखाता हूँ, वो अंकित उपाध्याय की है और इन्होंने सच में बहुत अच्छी ट्वीट की है। कोई महिला अनुदेशक ठेला लगा रही है परिवार चलाने के लिए, अनेक मजदूर अनेक मजदूरी कर रहे हैं घर चलाने के लिए, 80 से 90 किलोमीटर दूर विद्यालय, पैसा बचता नहीं है जिससे परिवार चल नहीं सकता है। बिल्कुल सही बात है और यही एक रियल जो पिक्चर है अनुदेशक की वो सामने है कि सात हजार रुपए में कुछ हो नहीं रहा है। तो बहुत सारे अनुदेशक महिलाएं ऐसी हैं जिन्होंने अपने परिवार को चलाने के लिए ठेला लगा लिया। बहुत सारे अनुदेशक ऐसे हैं जो मजदूरी कर रहे हैं। अब आप खुद सोच के देखिए, 80 से 90 किलोमीटर एक अनुदेशक अपने घर से विद्यालय जाता है मात्र सात हजार रुपए में, तो इतने तो उसके आने जाने में ही खर्च हो जाएंगे। और इसी इसी कारण से अनुदेशकों की मानसिक स्थिति इतनी खराब हुई जिससे बहुत सारे अनुदेशक साथी हमें छोड़कर चले गए। खैर फिलहाल अब अनुदेशकों ने एक साथ एकजुट होकर और एक आम अनुदेशक ने इस चीज की आवाज उठाई है। और मैं भी आपको बिल्कुल बता दूं कि ये चैनल लगातार आपके साथ है और एंड तक आपके साथ रहेगा। भले ही कमेंट में लोग मुझे कितनी गाली दें, मुझे फर्क नहीं पड़ता है। बस मुझे ये है कि अनुदेशकों को इस बार उनकी सारी की सारी जितनी भी उनकी सम्मान है उसको दिलाकर रहना है। इससे जुड़ी और भी जो खबरें होंगी वो लगातार मैं अपने चैनल पर दिखाता रहूंगा, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें और इस वीडियो को भी लाइक शेयर कर दें। धन्यवाद।